Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर थ्री है। अगर अभी तक आप लोगों ने प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं देन पहले आप वो देख लीजिए। साथ ही दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। सो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था ली सियोल से कंट्रोल नहीं हो रहा था और उसे वॉशरूम जाना था। वहीं युनजो ने ली सियोल के जूते रखे हुए वहाँ पे देख लिए थे। पार्क शर्मिंदा ही हो रहा था कि इतने में सियोल वहाँ से भागती हुई जाती है सीधे वॉशरूम के लिए और वॉशरूम में जाने के बाद वो कह रही थी, डायरेक्टर युनजो तो यहाँ से चली गई है ना, बहुत जल्दी थी मुझे, तो मुझे माफ़ कर दो। लेकिन जब बाहर आती है सियोल तो देखती है युनजो तो वहीं खड़ी थी और पार्क शर्मिंदा हो रहा था। सियोल कहती है, ये यहाँ पे क्या कर रही हैं, मैंने तो गेट के खुलने की आवाज़ सुनी थी। तब पार्क उससे कहता है, तुम्हें अंदर जाना चाहिए। लेकिन युनजो उससे बोलती है, हम दोबारा मिल गए, अच्छा लगा तुमसे मिलके। सियोल भी उससे हेलो बोलने लगती है। तब पार्क कहता है, तुम कुछ गलत मत समझना। युनजो तुरंत बोलती है, नहीं नहीं, मैं कुछ भी गलत नहीं समझ रही हूँ। उसके बाद वो पार्क से बोलती है, ओपा, पर मैंने नहीं सोचा था आपकी ये भी साइट है, आप बहुत क्यूट हैं। वो ये क्या करके वहाँ से चली जाती है और पार्क शर्मिंदा हो रहा था। और सियोल उससे छुप के कहती है कि मैंने अपना बेस्ट ट्राई किया था, वैसे डायरेक्टर युनजो काफ़ी अच्छी इंसान है। पार्क कहता है, क्या वाकई, वैसे तुम बताओ अब तुम्हें हल्का महसूस हो रहा है ना? सियोल तो यहाँ पे वियर्ड सी स्माइल देती है, लेकिन वहीं बाहर युनजो उसे काफ़ी ज़्यादा हर्ट हुआ था, इतना कि वो सीधे जुंगवो के घर पे पहुंच जाती है। उसे गले लगा करके कहती है कि आज वो बहुत ज़्यादा हर्ट है, उसे कंफर्ट की ज़रूरत है। तब ये जुंगवो भी उसे गले लगा लेता है। और अब नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है। युनजो जुंगवो के घर पे ही रुक गई थी और अभी से वहाँ पे एक कॉल आता है जिसे सुन करके ये काफ़ी ज़्यादा शॉक हो गई थी। और इसके बाद ये सीधे पहुंच जाती है पार्क के पास। काफ़ी घबराते हुए उससे कह रही थी, बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई है, चेयरमैन को कोई रोक सकता है तो वो तुम हो। चेयरमैन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि वो अपनी सारी जायदाद को डोनेट कर देंगे। पार्क भी ये सुन के हैरान था। वहीं दूसरी तरफ चेयरमैन वो अनाउंसमेंट कर रहे थे कि रॉयल फैमिली को दोबारा से इस्टेब्लिश करने के लिए वो अपनी सारी जायदाद को डोनेट कर देंगे अगर पब्लिक फोटो से दोबारा से रॉयल फैमिली इस्टेब्लिश हो जाती है। वहीं पार्क परेशान हो रहा था क्योंकि सियोल उसका कॉल नहीं उठा रही थी, क्योंकि सियोल भी ये न्यूज़ देख करके हैरान हो गई थी और उसके साथ बाकी लोग भी। पार्क पहुंच जाता है उसी के पास और गुस्से में उसे खड़ा करके कहता है कि आखिर तुम फोन क्यों नहीं उठा रही थी। सियोल कह रही थी वो न्यूज़ देख रही है। तब पार्क उसे गुस्से में वहां से ले जाने लगता है, लेकिन इतने में वहां पे काफ़ी सारी मीडिया पहुंच गई थी और सियोल पार्क के पीछे छुपने लगती है। तभी पार्क भी सियोल को अपने कोट में कवर करता है। मीडिया ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया था। सियोल को समझ नहीं आ रहा था और पार्क कह रहा था मीडिया में तुम्हारा चेहरा नहीं आना चाहिए। और उसके बाद वो सियोल को कवर करते हुए मीडिया के बीच से ले जाने लगता है और फिर भागते दौड़ते ला करके उसे गाड़ी में बैठा देता है। और ये रिपोर्टर्स पूछ रहे थे कि आखिर वो लड़की कौन है जिसे आपने गाड़ी में छुपाया है। पार्क कह रहा था कि आप लोगों को भी थोड़े एथिक्स होने चाहिए। तभी इनके बीच से एक और रिपोर्टर निकलता है जिसका नाम यूकी है और साफ समझ में आ रहा था कि यूकी और पार्क की कोई पुरानी दुश्मनी है। तो वहीं कार में सियोल को उसके दोस्तों का कॉल आ जाता है कि तूने नया बॉयफ्रेंड बना लिया और हमें बताया भी नहीं। तो सियोल कहती है कि मैं ऐसा पाप कैसे कर सकती हूँ, तुम्हें तो पता ही है मैं सिर्फ और सिर्फ प्रोफेसर को पसंद करती हूँ। सियोल कहती है इस समय प्रोफेसर कहाँ है? तो उसकी दोस्त बोलती है वो भी देखने के लिए गए हैं कि कौन सी लड़की भागी है। तो अब सियोल विंडो खोल के देखने लगती है कि प्रोफेसर कहाँ पे हैं, लेकिन पार्क उसे ज़बरदस्ती अंदर भेज रहा था।
तब यूकी बोलता है, ज़रूर तुम जिस लड़की को छुपा रहे हो वो प्रिंसेस हैं। अब सारे रिपोर्टर पूछने लगते हैं पार्क से कि ये सच में प्रिंसेस हैं। तब पार्क कहता है कि ये मेरी गर्लफ्रेंड है और एक ऑर्डिनरी लड़की है जिसे तुम लोग तंग कर रहे हो। और अब पार्क सियोल को लेकर के वहाँ से बहुत तेज से निकल जाता है। उसके होटल पहुंचने पे वो सियोल को उतार रहा था और अंदर चलने के लिए कह रहा था, पर सियोल उसे कहती है कि मैं किसी और होटल के अंदर नहीं जाती हूँ, कॉम्पिटिशन का मामला है, हमारा भी तो होटल का काम है। पार्क कहता है कॉम्पिटिशन गया तेल लेने, अभी तुम अंदर चलो। इनके अंदर जाते ही मीडिया को बाहर रोक लिया जाता है। अब पार्क सियोल से अंदर रूम के जाने के लिए कह रहा था, लेकिन सियोल ऐसी खड़ी हो जाती है जैसे पार्क इसके साथ कुछ गलत करने वाला है। पार्क कह रहा था ये कैसे एक्सप्रेशन बना रही हो तुम? सियोल कहती है तुमने ये सब कुछ शुरुआत की है। पार्क उसे ज़बरदस्ती अंदर लेके जा रहा था तो सियोल उसके मुंह पे मारती है जिससे बेचारे का मुंह टूट जाता है। और उसके बाद उससे माफ़ी मांगने लगी थी कि गलती से लग गया, लेकिन पार्क कह रहा था क्या तुम रेसलर हो जो ऐसे मार रही थी? तब सियोल फिर से हाथ उठा के कहती है कि ये तो नेचुरल है। पार्क डर गया था तो सियोल कहती है मैंने नहीं सोचा था तुम डर जाओगे। पार्क कह रहा था कौन डरा है? तब सियोल कह रही थी वैसे आज तुम हीरो लग रहे थे, कैसे आए थे और कोर्ट के अंदर करके सबके सामने से मुझे लिया है, तुम एक्सपीरियंस लगते हो। पार्क कह रहा था ये सब कुछ तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए किया था, क्योंकि एक बार मीडिया में चेहरा आना मतलब पर्सनल लाइफ पूरी तरीके से खत्म हो गई। अब सियोल उससे इसी बारे में पूछने लगी थी और कहती है कि तुम्हारा कोई और भाई बहन नहीं है? तब पार्क कहता है कि बीस साल से उसे उसके डैड के बारे में नहीं मालूम है, भाई बहन तो दूर की बात है, उसके दादाजी ने ही उसे संभाला है और जब वो ग्यारह साल का था तभी उसके डैड चले गए थे और सारी मीडिया की नज़रें उसके ऊपर आ गई थी कि अब ध्यान ग्रुप की सारी प्रॉपर्टी मेरी जो होने वाली थी, इसलिए बचपन से ये सब कुछ सह रहा हूँ। अब सियोल से शांत करा के कहती है तुम बहुत ज़्यादा ब्रेव हो, वरना मुझे लगा था ग्यारह साल की उम्र में सारी तकलीफें मेरे पास ही हैं, क्योंकि मैं और मेरी बहन तो सॉसेज पे लड़ते थे। खैर पार्क इसकी बातों से हंसने लगता है और उसके बाद ये लोग न्यूज़ चला करके देखते हैं और अब इससे सियोल को पता चलता है कि पार्क ने उसे अपनी गर्लफ्रेंड बता दिया है। वो पूछ रही थी आखिर ये सब कुछ क्या है। अब पार्क बहाने बनाने लगता है, लेकिन सियोल इसके ऊपर हंसने लगती है और कहती है झूठ बोलना था तो यही बोलना था क्या। खैर चलो मेरा चेहरा तो दिखा नहीं है, लेकिन उसे याद आता है इंटरनेट भी तो है बाकी। और वो इंटरनेट पर सर्च करती है तो पता चलता है एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें पार्क ने सियोल को गले लगाया था। फेस तो साफ नहीं था, लेकिन सियोल उसे फोन दे के कह दिया है चलो अब इसे फटाफट से हटवा दो। पार्क कहता है ये क्या कह रही हो? सियोल कह रही थी ड्रामा में तो यही होता है, रिच लड़का फोन करता है और फिर वीडियो हट जाती है। पार्क कह रहा था ऐसा होता तो बचपन में सबसे पहले मैं अपनी सर्च हटवाता। सियोल कहती है फिर अपने दादाजी से कहो। पार्क कहता है कि तुम ही क्यों नहीं कह देती हो, वो तुम्हारी बात मानेंगे। अगर तुम उनसे कहोगी कि तुम सबको बता दो कि तुम प्रिंसेस हो तो वो ये काम करा देंगे, तो बताओ क्या तुम करोगी? सियोल कहती है हाँ मैं कह दूंगी। पार्क कह रहा था क्या? सियोल कहती है पहले मैं उनसे काम करवा लूंगी और उसके बाद मना कर दूंगी। पार्क कह रहा था ऐसे कौन से वादे तोड़ता है अपने? सियोल कह रही थी तो तुम क्या चाहते हो मैं प्रिंसेस बन जाऊं और सारी तुम्हारी जायदाद मुझे मिल जाए? पार्क कहता है तुम्हें भी पहले से पता था। सियोल कहती है अभी पता चला है मुझे भी, और हाँ मैं कोई प्रिंसेस नहीं हूँ क्योंकि मेरे डैड ने वादा किया था कि वो मुझे वापस लेने के लिए आएंगे। अब पार्क भी शांत हो जाता है। सियोल उसे कहती है मुझे घर जाना है। पार्क कह रहा था बाहर मीडिया है। सियोल कहती है ठीक है फिर मैं अंदर आराम कर सकती हूँ क्या? पार्क हाँ कह देता है। सियोल अंदर आ गई थी और काफ़ी परेशान लग रही थी।
वहीं दूसरी तरफ चेयरमैन गुस्सा कर रहे थे सेक्रेटरी के ऊपर कि आखिरकार पार्क ऐसा कैसे कह सकता है कि प्रिंसेस उसकी गर्लफ्रेंड है। खैर तभी युंजो चेयरमैन से कहने लगती है, आप जल्दबाजी में अपनी सारी प्रॉपर्टी डोनेट क्यों करना चाहते हैं? तब चेयरमैन उसके डैड के ऊपर गुस्सा कर रहे थे, तुमने पहले से युंजो को कुछ भी क्यों नहीं बताया, उसे तो पार्क की पार्टनर बनना है। फिर वो खुद ही युंजो को बताने लगते हैं, ये उनका सपना था कि मरने से पहले वो प्रिंसेस को ढूंढ करके उनको अपनी सारी जायदाद वापस कर दें। तो अब आगे युंजो अपने डैड के ऊपर चिल्ला रही थी कि आपने मुझे पहले से कुछ भी क्यों नहीं बताया। वो कहने लगती है कि आखिर कहाँ से ये प्रिंसेस आ गई और ये सब कुछ क्या चल रहा है। युंजो की बातों से साफ समझ में आ रहा था कि वो इतने टाइम से मेहनत कर रही थी दिहान ग्रुप की इसी सारी प्रॉपर्टी के लिए, और आज पता चल रहा है कि सारी प्रॉपर्टी तो किसी और को मिलने वाली है। आगे युंजो रिपोर्टर यूकी से मिलने के लिए जाती है और वो यूजो से thank you बोल रहा था कि अगर वो नहीं होती तो वो जिंदा बच के नहीं आ पाता। वहीं दूसरी तरफ पार्क इन सारी न्यूज से परेशान था, तभी यूजो उसके पास पहुंच जाती है। पार्क उससे पूछ ही रहा था कि उसे कैसे पता चला कि वो यहाँ पे है। इतने में ही सियोल मुंह पे ब्लैंकेट ढके भूतनी की तरह बाहर आ जाती है और फिर यूजो को देख के घबरा के बोलती है, डायरेक्टर अब यहाँ पे। अब यहाँ पे माहौल थोड़ा सा ऑकवर्ड हो गया था। पार्क कहता है, तुम सो के कब उठी? तब यूजो बोलती है, तुम इस सिचुएशन में सो कैसे सकती हो? तब पार्क सियोल की तरफ से बोलता है, ठंड में भागने से बेचारी थक के सो गई। यूजो कहती है, तो क्या ये वही लड़की है जिसके साथ तुम भाग के यहाँ पे आए हो? सियोल कहती है, हाँ मैं वही हूँ, लेकिन डायरेक्टर आप कुछ गलत समझ रही हैं। पर यूजो तो काफी जेलस हो रही थी और फिर वो पार्क को अकेले में बात करने के लिए लेके जाती है। जेलसी में वो उससे बोल रही थी, मुझे लगा था तुमने प्रिंसेस को ढूंढा है, पर तुम तो गोयुन को यहाँ पे लेके आए थे। तुम्हें पता है मुझे कितना हर्ट हुआ जब टीवी से मुझे तुम्हारी फियांसे की न्यूज़ सुनने को मिली। कुछ भी हो, लेकिन आगे चल के हमारी शादी होने वाली है। तब पार्क उससे कहता है कि मुझे माफ़ कर दो, तुम्हें एक्सप्लेन करना चाहिए था। वहीं बाहर सियोल कान लगा के सुनने की कोशिश कर रही थी। इतने में ये लोग गेट खोल देते हैं और फिर घबराहट में सियोल बोलती है, ऐसे ही कोई गेट थोड़ा ना खोलता है, खटखटा के खोलना चाहिए। तब पार्क बोलता है, जब कोई बाहर से अंदर आता है तब गेट खटखटाते हैं, अंदर से बाहर जाते वक्त नहीं। अब सियोल घबरा के बात बदलने लगती है। कब आगे पार्क इनका ऑफिशियल इंट्रोडक्शन कराता है। यू जो वो लड़की है जिससे मैं शादी करने वाला हूँ और ये प्रिंसेस ली सियोल, जिन्हें दादाजी सारी जायदाद देने वाले हैं। ये जो हैरान हो जाती है, क्या यही प्रिंसेस ली सियोल हैं? सियोल कहती है, मैं कोई भी प्रिंसेस नहीं हूँ। तब पार्क कहता है, तुम्हारे मानने न मानने से कुछ भी बदलने वाला नहीं है। मुझे तो ये सब कुछ लग रहा है कि तुम नाटंकी करी हो। अब सब सच बताओ, तुम्हें क्या क्या चाहिए? तुम कंट्री छोड़ के चली जाओ तीन सालों के लिए, जब सब शांत हो जाए तो वापस आ जाना, लिख दो जो भी तुम्हें चाहिए। सियोल को ये सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो पार्क से कहती है, तो मुझे सब कुछ दे दो अपना। फिर पार्क कहता है, मैं मजाक के मूड में नहीं हूँ। सियोल कहती है, मैं मजाक नहीं कर रही हूँ। पार्क कहता है, मैं गुस्से में बहुत बुरा इंसान बन जाता हूँ। इतने में ही यूजो को उसके डैड का कॉल आता है। वो पार्क से बात करते हैं और वो प्रिंसेस को कहीं लाने के लिए कह रहे थे। अब ये दादाजी के ऑर्डर थे तो पार्क को मानने पड़ते हैं। वो यूजो से कहता है कि मुझे प्रिंसेस को लेके कहीं जाना है। सियोल कह रही थी, मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना, मुझे सिर्फ अपने घर जाना है। तब पार्क कहता है कि तुम्हें तुम्हारे डैड से मिलाने के लिए लेके जाना है। तो अब आगे हेलीकॉप्टर को आते हुए दिखाया जाता है और सियोल पार्क से फिर से पूछ रही थी, क्या वो वाकई अपने डैड से मिलने के लिए जा रही है? पार्क हाँ कहता है। सियोल जाते हुए रुक जाती है क्योंकि उसे चॉपर देख करके उसका पास्ट याद आने लगता है। उसके फादर कंस्ट्रक्शन साइट पे वर्क कर रहे थे और वो भी उन्हीं के साथ वहाँ थी। तब भी एक ऐसे ही चॉपर वहाँ पे आया था। अब सियोल इमोशनल हो गई थी। फिर वो खुश होकर जाने लगती है कि उसके डैड उससे मिलेंगे। अब अब हेलीकॉप्टर को जाते हुए सारे मीडिया वालों ने देख लिया था।
वहीं सियोल और पार्क एक जंगल के पास पहुंचते हैं जहाँ पे दादाजी और सेक्रेटरी उनका इंतजार कर रहे थे। चेयरमैन फिर से ली सियोल को प्रिंसेस करके उससे माफ़ी मांगने लगते हैं। सियोल कहती है माफ़ी मत मांगिए, आज हेलीकॉप्टर की वजह से उसे पास्ट याद आ चुका है कि आप पहले भी मेरे और मेरे डैड से मिलने के लिए आए थे। तब चेयरमैन बोलते हैं आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। वो कहती है मेरे डैड कहाँ पे हैं? तब चेयरमैन उसे उसके डैड की ग्रेव के पास लेके जाते हैं और फिर वो ग्रेव से माफ़ी मांगने लगे थे। तब सियोल को बताया जाता है उसके डैड क्राउन प्रिंस के सबसे बड़े बेटे थे जो कि महल से हमेशा दूर रहे थे। पर ली सियोल इमोशनल हो जाती है और पार्क से कहती है तुमने कहा था तुम मुझे मेरे डैड से मिलवाने के लिए लेके आ रहे हो, तो ये सब कुछ क्या है कि मेरे डैड मर चुके हैं। अब सियोल वहाँ से जाने लगती है तब पार्क उसे रोकता है। सियोल कहती है कि अब मुझे कुछ भी नहीं जानना है, पर पार्क कहता है उसे सच जानना है कि आखिरकार बीस साल से दादाजी यहाँ पे क्यों आते हैं। अगर सियोल यहाँ पे रहेगी तभी दादाजी उसे सच बताएंगे। सियोल कह रही थी क्या सच जानना है तुम्हें कि मेरे डैड ने मुझे छोड़ दिया था और अब ये कह रहे हैं कि वो मर चुके हैं। तब चेयरमैन कहते हैं कि उनकी डेथ मेरी वजह से हुई है। ये जान के दोनों ही हैरान हो गए थे। तो अब पास्ट की स्टोरी दिखाई जाती है। दादाजी ने जैसे सियोल को ढूंढा है वैसे ही उसके डैड को भी ढूंढा था और उनसे माफी मांग रहे थे उनके पेरेंट्स ने जो भी उनके साथ गलत किया था। तब सियोल के डैड बोलते हैं उन्हें कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कि वो क्राउन प्रिंस के बेटे हैं या फिर नहीं, अपनी पूरी जिंदगी ऐसे ही बिता चुके हैं। पर चेयरमैन अभी भी उनसे माफी ही मांग रहे थे। खैर चेयरमैन के सोते से ही सियोल के डैड उसे चुपके से वहां से लेकर के जाने लगते हैं, पर चेयरमैन को पता चल जाता है और वो उनका पीछा करने लगते हैं। अभी सियोल के डैड अपने सामान के साथ सियोल को वहीं पे बैठा करके चले जाते हैं कि मैं तुम्हें लेने के लिए वापस आऊंगा, लेकिन जैसे ही वो आगे जाते हैं तो उनका चेयरमैन की कार से एक्सीडेंट हो जाता है और उनकी वहीं पे डेथ हो जाती है। प्रेजेंट में सियोल कहती है जिसने जो कहना था वो कह दिया और जिसने जो सुनना था वो सुन लिया, अब मुझे यहाँ से जाना चाहिए। तब चेयरमैन उसे रोक के कहते हैं कि आपको हाइनेस की ग्रेव पे रिस्पेक्ट तो शो करनी चाहिए, भले ही आप मुझे माफ़ मत कीजिए। तब सियोल बोलती है कि मैं आपको माफ़ कभी भी नहीं करने वाली हूँ और वो काम तो कभी नहीं करूँगी जिससे आपको खुशी मिले, भले ही मेरी डैड की ग्रेव पे रिस्पेक्ट शो करना क्यों ना हो। वो यहाँ से चली जाती है। अब सियोल काफ़ी उदास बैठी थी, तभी पार्क उसके लिए पानी लेके आता है। सियोल कहती है अब नौटंकी क्यों कर रहे हो चिंता करने की, मैं भी मेरे डैड की तरह मर जाती तो कोई प्रिंसेस नहीं रहती। तब पार्क उससे कहता है माइक लाऊं तुम्हारे लिए, सबको बताना है तो। सियोल कहती है जिस काम से तुम्हारी फैमिली को खुशी मिलेगी वो काम तो मुझे बिल्कुल भी नहीं करना है। तब पार्क उससे कहता है इस सबसे तुम अपने डैड को हर्ट करोगी और अगर तुम्हें ग्रैंडफादर से बदला लेना ही है तो उसका सिर्फ एक ही रास्ता है कि तुम रॉयल फैमिली को दोबारा से इस्टेब्लिश होने ही ना दो। सियोल कहती है कितने ईविल इंसान हो, इसमें भी तुम अपना फ़ायदा देख रहे हो कि तुम्हारी प्रॉपर्टी किसी और को ना मिले। पार्क उसे कहता है चलो एग्रीमेंट करते हैं। सियोल कहती है ठीक है, लेकिन उससे पहले मुझे एक चीज़ चाहिए। अब आगे पार्क सेक्रेटरी के पास जाता है और कहता है ली सियोल उसके डैड की एक पिक्चर चाहती है और ये आप दे सकते हैं। अब सेक्रेटरी काफ़ी सारे सवाल पूछते हैं लेकिन पार्क यहाँ पे सारी बातें संभाल लेता है। अब आगे सियोल जब कॉलेज पहुंचती है तो उसकी दोस्त कह रही थी तेरा इतना रिच बॉयफ्रेंड है तूने हमें बताया भी नहीं। सियोल ये सब कुछ मना कर रही थी और कह रही थी कि वो ये सेमेस्टर में यहाँ नहीं रुकने वाली है। कहते हैं कि तेरे बॉयफ्रेंड की फैमिली तुझे अब्रॉड भेजने वाली है। सियोल कहती है हाँ वो अब्रॉड जा रही है। तभी वहाँ पे यूजा आ जाती है और उसके बाद वो सियोल के साथ बात कर रही थी कि उसने अब्रॉड में उसकी स्टडीज़ की सारी तैयारियाँ कर दी हैं। सियोल कह रही थी मैंने नहीं सोचा था आप इतनी फास्ट हैं। तब यूजा से उसका नंबर दे के कहती है आगे से तुम पार्क को परेशान मत करना, मुझसे ही कॉन्टैक्ट करना।
सियोल कहती है पर ये मेरे और पार्क हियोंग के बीच की बात है, मैं तुम्हें कॉल क्यों करूं? तो ये जो बोलती है क्योंकि हम लोग शादी करने वाले हैं तो एक ही हैं। अब यहाँ पे सियोल अपना एक और डाउट खत्म कर लेती है कि मैंने तो सुना था आप प्रोफेसर के साथ शादी करने वाली हैं। ये जो कहती है ये सारी अफवाहें हैं, इनके ऊपर विश्वास मत करो। तो अब सियोल यही सोचती हुई जा रही थी, तब जुंगो से रोक के कहता है कि तुम क्या सोच रही हो, मैंने सुना है तुम सेमेस्टर ऑफ लेने वाली हो क्योंकि तुम्हारे बॉयफ्रेंड की फैमिली शादी के लिए नहीं मान रही है। सियोल कहती है ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं उससे शादी क्यों करूंगी जब मैं उसे लाइक he नहीं करती हूँ। तो प्रोफेसर बोलते हैं अगर ये वाला मैटर नहीं है तो कहीं तुम प्रिंसेस तो नहीं हो। सियोल कहती है आपको कैसे पता चला? फिर वो अपने मुंह पे ही मार रही थी कि ये सच उसे नहीं बताना था। प्रोफेसर कहते हैं क्या वाकई तुम प्रिंसेस हो? सियोल कहती है ये सीक्रेट है, किसी को मत बताइएगा। जुंगो सियोल को घर वापस छोड़ने के लिए आया था। ये बात कर ही रहे थे कि तभी गुस्से में वहाँ पे पार्क भी पहुंच जाता है और इनसे कह रहा था ये रास्ते में भीड़ जमा करके क्यों रखी हुई है। सियोल कह रही थी तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? तब पार्क कहता है फिर ये प्रोफेसर यहाँ पे क्या कर रहा है? सियोल कहती है ये मुझे छोड़ने के लिए आए थे। पार्क कहता है एक मेल प्रोफेसर एक फीमेल स्टूडेंट को दिन में छोड़ने के लिए भला क्यों आया था? तब जुंगो बोलता है तो क्या तुम लड़कियों को सिर्फ रात में ही छोड़ते हो? पार्क कहता है एक टीचर को ऐसे शब्द शोभा नहीं देते हैं। अब इनके बीच में ऐसे ही झगड़ा होने लगता है। तभी पार्क सियोल की तरफ देखने लगता है। सियोल कहती है ऐसे क्यों घूर रहे हो? तब पार्क उसे कहता है पीछे देखो वो तुम्हारी बहन है ना मीडिया के साथ। अब पार्क जुंगो के सामने सियोल का हाथ पकड़ के जबरदस्ती उसे वहां से ले जाने लगता है। और इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है देन वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।